हेलो बच्चों, welcome back to the channel. और हमने स्टार्ट किया है क्लास 11 का अपना अकाउंटेंसी सब्जेक्ट, और जिसके अंदर मैंने आप लोगों को फर्स्ट चैप्टर करा दिया, सेकंड चैप्टर पर हम आ चुके हैं और सेकंड चैप्टर के अंदर भी मैं आपको एक वीडियो प्रोवाइड करा चुकी हूँ, ठीक है। एक वीडियो अपलोड हो चुकी है जिसमें हमने स्टार्ट किया है बेसिक अकाउंटिंग टर्म से। तो अभी बिजनेस वर्ल्ड की अगर मैं बात करती हूँ, बिजनेस वर्ल्ड में अगर हम जाएंगे तो कुछ हमारी अकाउंटिंग टर्म्स होगी, उसकी नॉलेज होना हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि अगर उन टर्म्स के बारे में अगर हमें पता है तो ही हम आगे जो अकाउंटिंग प्रोसेस है, जो रिकॉर्डिंग है, ठीक है, वो सब हम कर पाएंगे। तो कुछ तो टर्म्स हमने कर ली थी, आज की इस वीडियो में आपकी बाकी की जितनी भी टर्म्स बची हुई है वे सारी की सारी मैं करा दूंगी और इसी के साथ ही आपका सेकंड चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए फिर आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अब इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, और किसी का कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो। तो चलिए फिर आज की जो हमारी टर्म्स है वो है ट्रेड रिसीवेबल। तो ट्रेड रिसीवेबल हमारा क्या है? ट्रेड, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था, ट्रेड का मतलब क्या है? बिजनेस या फिर व्यापार। जो भी हम बिजनेस करते हैं, जिस चीज का भी हम व्यापार करते हैं, हमारा बिजनेस है बेसिकली। रिसीवेबल का मतलब रिसीव होना। तो ट्रेड रिसीवेबल का मतलब क्या है कि भी जो बिजनेस को रिसीव होगा, रिसीव इन द सेंस भी जो पैसा बिजनेस को मिलेगा वो किसके अंदर आएगा, उसको हम क्या कहेंगे? ट्रेड रिसीवेबल कहेंगे। तो इसके अंदर आपका बेसिकली क्या क्या आएगा? इसके अंदर आएगा आपका डेटर और बिल्स रिसीवेबल। डेटर, तो डेटर की स्पेलिंग क्या है? D E B T O R S. तो आपको यहाँ पे इसको डेप्टर नहीं पढ़ना है, ठीक है। कभी आप इसको डेप्टर कहो, ये क्या है? डेटर। बी यहाँ पे क्या है? साइलेंट है, बी साइलेंट है, तो आपको इसको कैसे रीड आउट करोगे? डेटर्स। अब देखिए डेटर्स कौन है, तो देखिए भाई डेटर्स कौन होते हैं बेसिकली, जब हम अपना सामान उधार में बेचते हैं, जब मैंने अपना सामान है उधार में बेच दिया तो जिसको मैंने बेचा है वो मेरा क्या कहलाएगा? डेटर्स, ठीक है। या मैं बोल सकती हूँ इसको हिंदी में हम बोलते हैं देनदार। ये कौन है भाई? देनदार है, इनको हमारा पैसा देना। फॉर एग्जाम्पल एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखती हूँ कि भाई ए है, ए ने सामान बेचा है किसको? बी को, ठीक है। तो यहाँ पे ए ने जो सामान बेचा ना वो उधार में बेचा, ऑन क्रेडिट पे यहाँ पे सेल किया है बी को। तो अब बी हमारा क्या बन जाएगा? ए का क्या बन जाएगा? डेटर बन जाएगा। बी को क्या करना है? ए से पैसा लेना है, ठीक है। तो बी क्या है? डेटर है। तो भाई बी कहेगा हाँ मैं तुझे दो महीने बाद, तीन महीने बाद पेमेंट कर दूंगा। तो भाई ए बोलता चल ठीक है भाई, दो तीन महीने बाद मेरे को पेमेंट कर देना। तो अब हमारा बी क्या हो चुका है? डेटर। इसी के साथ ही हमारा नेक्स्ट है बिल्स रिसीवेबल। अब ये बिल्स रिसीवेबल क्या है? अब देखिए, अभी मैं यहाँ पे सेम एग्जांपल लेके चलती हूँ। तो भाई जब हम ए ने बी को सेल किया तो ए ही उसका क्या डेटर, ये डेटर ही बाद में क्या बनता है? बिल्स रिसीवेबल बनता है। कैसे? अब ए ने जब बी को सेल किया, ठीक है, और बी ने कहा कि मैं तेरे को दो तीन महीने बाद, दो तीन महीने बाद में पेमेंट कर दूंगा, ठीक है भाई। दो तीन महीने बाद ए बी के पास गया और अब बी को बोलता है कि हाँ तूने बोला था कि दो महीने बाद में पेमेंट करूंगा, ला मेरे पैसे दे। तो अब बी बोलता है पैसे दे, कौन है तू, हु आर यू, मैं नहीं पहचानता तेरे को, कहाँ से आया, चल यहाँ से गायब हो जा, मैं तेरे को नहीं जानता। तो भाई अब देखिए अगर बी ने ऐसा बोल दिया तो अब ए क्या करेगा, ए के पास तो कुछ प्रूफ भी नहीं है कि हाँ भाई इसने मेरे से ये सामान खरीदा था या फिर इसने कहा था कि मैं दो तीन महीने के बाद पेमेंट करूंगा, ठीक है। तो उस केस में अब बी, अब ए क्या करेगा, ए क्या करेगा कि भी थोड़ा यहाँ पे सिक्योर होने के लिए ए बेसिकली क्या करता है, एक बिल यहाँ पे ड्रॉ करता है, एक बिल ड्रॉ करता है और उसमें पूरा डिटेल में लिखेगा कि भी हाँ इस डेट को बी ने मेरे से इतना सामान खरीदा है, और उस बिल को फिर बी के पास भेजेगा और बी से कहेगा कि भाई अब तू इस बिल पर साइन कर दे, और उसमें लिखा होगा कि भी दो महीने बाद जो बी है वो पेमेंट करेगा, और बी फिर क्या करेगा उस पर साइन करके देगा। अब उसने साइन करके दे दिया, तो अब ए दो महीने बाद जब बी के पास जाएगा ना, तो अब बी से कहेगा हाँ भाई ला तूने बोला था मेरे को दो महीने बाद पैसे दे, तो अब बी क्या, अब थोड़ी ना भी ऐसे बोलेगा कि कौन है तू, मैं तेरे को पहचानता। अगर उसने ऐसा कर दिया ना तो अब ए के ए के पास क्या वो बिल है, वो बिल दिखाएगा और उसको बोलेगा देख बता कौन हूं मैं, साइन देख यहाँ पे। फिर वो अपने आप ही कहेगा हाँ भैया आ जा, जा बैठ जा, हाँ हाँ मैंने तेरा पैसा देना मैं दूंगा। और अगर वो फिर भी नहीं देगा तो अब भी ए के पास क्या है, एक प्रूफ है, वो अब कोर्ट में भी जा सकता है, ठीक है। तो इसको हम बेसिकली क्या बोलते हैं, bills receivable. Bill of exchange करके आपका एक चैप्टर आएगा, उसमें पूरा डिटेल में होगा, ठीक है, उसमें पूरा डिटेल में होगा। तो इसको हम क्या कहेंगे, बिल्स रिसीवेबल। उम्मीद करती हूँ आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आया, ठीक है। अब नेक्स्ट, अब तो हमारा जो ट्रेड रिसीवेबल है वो बेसिकली क्या है, sum total of debtor and bills receivable. जो डेटर्स है और बिल्स रिसीवेबल है, ठीक है, इसका टोटल ही हमारे क्या कहलाता है, ट्रेड रिसीवेबल। तो ट्रेड रिसीवेबल के अंदर हमारे डेटर्स भी आ जाएंगे और बिल्स रिसीवेबल आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा ट्रेड पेबल। तो देखिए जैसे भाई यहाँ पे क्या था, रिसीवेबल, यहाँ पे बिजनेस को रिसीव होना था पैसा, तो यहाँ पे अब ट्रेड पेबल नाम पे जाइए आप, नाम से आपको पता चलेगा। ट्रेड का मतलब वही बिजनेस, पेबल का मतलब पे करना। अब भाई जो बिजनेस को पे करना है उनको हम क्या कहेंगे, ट्रेड पेबल कहेंगे। तो इसके अंदर हमारा बेसिकली क्या क्या आएगा, इसके अंदर आएगा हमारा क्रेडिटर्स और हमारे बिल्स पेबल, ठीक है। क्रेडिटर्स हमारे कौन होते हैं, लेनदार। हिंदी में हम क्रेडिटर्स को क्या बोलते हैं, लेनदार। लेनदार का मतलब लेने वाले। अब जैसे, अब फिर से मैं एग्जांपल लेती हूँ ए और बी का, ए और बी का, ठीक है। सेम मैं एग्जांपल लेती हूँ। ए ने क्या किया, यहाँ पे क्रेडिट पे सेल किया सामान, किसको, बी को, ठीक है, बी को ही किया। अब, अब यहाँ पे जो बी है वो बी ए के लिए क्या बना था, डेटर बना था, ठीक है। बी है जो ए के लिए क्या बना था, डेटर। अब वही ए है जो वो बी के लिए क्या है, क्रेडिटर है। वो बी के लिए क्या है, क्रेडिटर है। ए को बी से पैसा लेना है ना, ए, ए देखिए ए ने सामान बेचा, ए ने बी को सामान दिया, ठीक है। तो ए हमारा ए के लिए बी क्या हो जाएगा, डेटर हो जाएगा। ए ने बी को उधार में सामान बेचा तो भाई बी उसका डेटर बन गया। वहीं पे अगर मैं बी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचूँगी तो बी ने ए से सामान खरीदा है, बी ने ए से सामान खरीदा है और उधार में खरीदा है, तो it means अब जो ए है, ए बी का क्या बन गया, क्रेडिटर बन गया, क्योंकि बी ए उससे लेगा, तो इसको हम कहते हैं क्रेडिटर। तो क्रेडिटर बेसिकली यहाँ पे क्रेडिटर्स का मीनिंग है वो क्या लिख सकते हो, वन, अब creditors are the person from whom the business purchases goods on credit. Creditors हमारे वे पर्सन होते हैं जिनसे बिजनेस है उधार में माल खरीदता है, जिनसे उधार में माल खरीदता है। अभी उधार में माल खरीदा है तो पेमेंट तो आज नहीं तो कल करनी पड़ेगी, तो वे हमारे क्या कहलाएँगे, creditors. In the same way जैसे कि हमने बिल्स रिसीवेबल में किया, तो ऐसे ही हमारा बिल्स पेबल होगा। अब बिल्स पेबल क्या होगा, सेम एग्जाम्पल में लूँगी, जो यहाँ पे बिल्स रिसीवेबल था ए के लिए तो वो बिल्स रिसीवेबल बना था क्योंकि ए को रिसीव्ड होगा अमाउंट, ठीक है। वहीं पे बी के लिए वो क्या बनेगा, बिल्स पेबल, क्योंकि जो बी है उसको तो क्या करनी है, पेमेंट करनी है, ठीक है। ए ने बी को सामान बेचा था उधार में, तो अब जो ए ने जो बिल ड्रॉ किया था, बिल जो लिखा था बी के ऊपर, तो ए के लिए तो वो बिल्स रिसीवेबल था क्योंकि ए को तो मिलेगा पैसा, वहीं पे अब बी को पेमेंट करनी है। अब बी को पेमेंट करनी है तो बी के लिए वही बिल क्या होगा, बिल्स पेबल, ठीक है। आया आप लोगों को समझ में। तो ये है भी हमारा बिल्स पेबल और बिल्स रिसीवेबल और क्रेडिटर्स और डेटर। तो ट्रेड रिसीवेबल में रिसीव होना, रिसीव हमें किस किस से होगा, डेटर से होगा, और जो हमारे बिल्स रिसीवेबल होते हैं, बी आर इनको हम बोलते हैं, तो ये दोनों आ जाएँगे हमारे किस में, ट्रेड रिसीवेबल में। और ट्रेड पेबल में हमारा कौन कौन आएगा, क्रेडिटर और बिल्स पेबल भी पे करना हमें, क्रेडिटर्स को भी हम पे करेंगे, और जो भी अगर हमारे कोई बिल्स है, पेबल है, हमारे ऊपर बिल लिखे गए हैं तो उसकी भी हमें पेमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट अब हमारा रिसीट। अब रिसीट हमारा क्या है, जो भी पैसा हमें मिल चुका है, ठीक है, जो भी पैसा हमें मिल चुका है या फिर जो हमें मिलेगा, जो अमाउंट हमें रिसीव्ड हो चुका है या फिर रिसीवेबल है। रिसीट बेसिकली क्या हुआ, रिसीट मैंने आपको क्या बताया, जो भी अमाउंट आपको रिसीव्ड होगा या फिर जो भी अमाउंट आपको रिसीव्ड हो चुका है या फिर रिसीव होगा, वो आ जाएगा रिसीट के अंदर। रिसीट हमारी दो तरह की होगी, रिवेन्यू रिसीट और कैपिटल रिसीट। तो रिवेन्यू रिसीट हम किसको कहेंगे, अब देखिए, it is the amount received from the normal course of a business, ठीक है, for example sale of the goods. तो रिवेन्यू रिसीट हम किसको कहेंगे, जो हम एक नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस हम अपना जो करते हैं, जो डेली बेस पे जो हमारी एक्टिविटीज होगी, उससे हमें अगर कुछ रिवेन्यू, कुछ पैसा हमें मिलेगा तो उसको हम रिवेन्यू रिसीट कहेंगे। जैसे कि हमने गुड्स को सेल आउट किया, सेल ऑफ गुड्स हमारे किसका एग्जाम्पल है, रिवेन्यू रिसीट का, ठीक है। और ये हमारी इसकी नेचर क्या है, रिकरिंग नेचर है, ये हमारी एक रेगुलर बेस पर हमारी रिवेन्यू रिसीट होती रहेगी। अब जैसे गुड्स है, डेली बेस पे हमारा गुड्स सेल होगा तो डेली बेस पे हमारी रिवेन्यू रिसीट होगी। वहीं पे अगर मैं बात करती हूँ किसकी, कैपिटल रिसीट की, तो कैपिटल रिसीट हमारी कौन सी रिसीट है जो कि एक रेगुलर बेस पे हमारी नहीं होती, कभी कभार हमारी होगी, ठीक है। तो एक तरह से ये इनकी नेचर क्या है, नॉन रिकरिंग, ये रिकरिंग नेचर की नहीं है, एक रेगुलर बेस पे नहीं होती, नॉन रिकरिंग है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने बिल्डिंग है, कोई फिक्स्ड एसेट है, मेरी एक एसेट है, फिक्स्ड एसेट है, उसको मैंने अगर सेल आउट किया, जैसे बिल्डिंग को मैंने सेल किया, बिल्डिंग को सेल करने से मेरे को क्या हुआ, पैसा मेरे को मिला, ठीक है, तो वो मेरा कौन सा कहलाएगा, कैपिटल रिसीट। अब हर रोज तो मैं बिल्डिंग सेल नहीं करूंगी, हर रोज तो मैं लैंड सेल नहीं करूंगी, हर रोज तो मैं बड़ी बड़ी मशीनरी उनको सेल आउट नहीं करूंगा, तो कभी कभी तो उसको हम कहेंगे कैपिटल रिसीट, ठीक है। या फिर जैसे मेरी लॉटरी लग गई, तो लॉटरी लगने से भी पैसा तो आया ना, पैसा तो आया, तो वो मेरा कौन सा है, कैपिटल रिसीट के अंदर आएगा, ठीक है। तो ये इसके अंदर आपके आ जाएंगे। इसी के साथ ही हमारा नेक्स्ट है एक्सपेंडिचर। एक्सपेंडिचर, एक्सपेंडिचर का मतलब क्या है, अमाउंट स्पेंड, आपने कोई भी खर्चा पैसा है जो वो स्पेंड किया है, और लाइबिलिटी इंक्रीज या फिर आपकी लाइबिलिटी है वो आपकी इंक्रीज हुई है, किस वजह से, for acquiring the asset, goods और सर्विसेज। आपने कोई भी एसेट एक्वायर की है, मीन्स आपने कोई भी एसेट परचेज किया, आपने गुड्स परचेज किया, आपने कोई सर्विस ली है, ठीक है, ये सब लेने पर आपने जो अमाउंट स्पेंड किया है, या फिर आपने अमाउंट स्पेंड नहीं किया भी आप बाद में इन फ्यूचर अमाउंट पैसा उसका दोगे, तो एक लाइबिलिटी तो आपकी यहाँ पे क्रिएट हुई है ना, लाइबिलिटी तो आपकी इंक्रीज हुई है ना, तो ये हमारा बेसिकली क्या कहलाएगा, एक्सपेंडिचर, खर्चा, खर्चा ही है एक तरह से, ठीक है। मैंने एक मशीनरी खरीदी है, अगर मैंने साथ के साथ उसकी पेमेंट कर दी तो भी मेरा एक्सपेंडिचर है, साथ के साथ नहीं कि दो महीने बाद, दस महीने बाद अगर मैं पेमेंट करूंगी तो एक लाइबिलिटी मेरी यहाँ पे बन गई है, तो लाइबिलिटी मेरी इंक्रीज हो चुकी है, तो ये क्या कहलाएगा, एक्सपेंडिचर। जिस तरह से हमारी रिसीट दो तरह की थी, सेम वे हमारी एक्सपेंडिचर भी दो तरह का है, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। रिवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। रिवेन्यू एक्सपेंडिचर हम उसको कहेंगे जिसका बेनिफिट हमें विद इन वन मंथ, ठीक है, sorry within one year या विद इन ट्वेल्व मंथ्स, बारह महीने के अंदर जिसका बेनिफिट हमें मिल जाएगा, विद इन ट्वेल्व मंथ्स जिसका बेनिफिट हमें मिलेगा उसको हम कहेंगे रिवेन्यू एक्सपेंडिचर, ठीक है, उसको हम कहेंगे रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। कैसे, जैसे सैलरी की पेमेंट की है मैंने, सैलरी पे किया है, तो सैलरी जो है एम्प्लॉय उसको सैलरी मिलेगी, उसका बेनिफिट हम साथ के साथ ही ले लेते हैं। जनरली हम सैलरी कब पेमेंट की पेमेंट कब होगी, पहले एम्प्लॉय है वो अपनी सर्विस देगा, काम करेगा, उसके बाद हम उसको सैलरी की पेमेंट करते हैं। तो कहीं ना कहीं ये हमारा कौन सा एक्सपेंडिचर होगा, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। हमने गुड्स परचेज किया, ठीक है, गुड्स हमने परचेज किया, फिर हम उसको सेल करेंगे, उससे हमें प्रॉफिट होगा, तो उसका भी बेनिफिट हमें साथ के साथ। ये तो ऐसा तो नहीं है ना कि भी हमने सामान है, गुड्स का मतलब क्या, भी जिस चीज में भी हम बिजनेस करेंगे उसको हम गुड्स बोलते हैं। जिस चीज का भी मेरा बिजनेस है, अगर मेरा कपड़े का व्यापार है तो मैं अब बार बार ये थोड़ी कहूंगी कि मैं इतना कपड़ा खरीद के लेके आई, तो मेरे बिजनेस में टर्म्स यूज होगी गुड्स से। अगर मेरा फर्नीचर का व्यापार है तो फर्नीचर मेरे लिए गुड्स है, तो जिस चीज का भी मैं बिजनेस करूंगी वो गुड्स कहलाएगा, ठीक है।
तो अभी मैं आपको क्या बता रही थी, आ, ये रिवेन्यू एक्सपेंडिचर ही बता रही थी। अब जैसे मैंने गुड्स परचेज किया तो ऐसा तो है नहीं कि भी गुड्स परचेज करके रख लिया कि भी मैं नहीं बेचती, मैं तो दो साल बाद बेचूंगी, तीन साल बाद बेचूंगी, ऐसा नहीं है ना। जो गुड्स हम खरीद के क्यों लेके आए उसको बेचने के लिए, तो उसका बेनिफिट, जो उसका बेनिफिट है वो हमें साथ के साथ मिलेगा। It means within twelve month से बारह महीने के अंदर ही हम उसका बेनिफिट है वो कंज्यूम कर लेंगे, ठीक है। तो वो हमारा कहलाएगा रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। इसी के साथ ही कैपिटल एक्सपेंडिचर। अब कैपिटल एक्सपेंडिचर हमारे वे एक्सपेंडिचर है जिनका बेनिफिट है ना वो हमें एक लंबे टाइम तक मिलता है, मोर देन ट्वेल्व मंथ्स, ठीक है। जिसका बेनिफिट, जैसे अब मैंने कोई फिक्स्ड एसेट खरीद ली, मैंने कोई लैंड खरीद ली, तो लैंड का बेनिफिट है वो मुझे एक लंबे टाइम तक मिलेगा, बारह महीने से ज़्यादा मिलेगा। मैंने कोई मशीनरी खरीद ली है, उसका बेनिफिट भी मुझे एक लंबे टाइम तक मिलेगा, तो वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा मेरा कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो इसमें आ जाएगा कि भी आपने कोई भी यहाँ पे परचेज किया है एसेट का, कोई भी आपने फिक्स्ड एसेट का परचेज किया, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, क्या बताया, जैसे लैंड आपने खरीदी है, बिल्डिंग आपने खरीदी है, ठीक है, तो ये सारी की सारी इसके अंदर आ जाएगी। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से सुनना, डेफर्ड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। हमारी नेक्स्ट टर्म है डेफर्ड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो अब देखिए डेफर्ड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर है वो हम किसको कहेंगे कि भी एक ऐसा एक्सपेंडिचर, ठीक है, एक ऐसा एक्सपेंडिचर जो हमने एक हमने इनकर्ड कर दिया है बट उसका जो बेनिफिट है वो हमें एक लंबे टाइम तक मिलेगा, तो उसको हम बेसिकली क्या बोलते हैं, डेफर्ड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। या हम बोल सकते हैं ये एक ऐसा एक्सपेंडिचर है जिसकी नेचर क्या है, नेचर तो है इसकी रिवेन्यू एक्सपेंडिचर की, नेचर तो इसकी किसकी है, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर की, बट इसका बेनिफिट है वो हमें एक लंबे टाइम तक मिलेगा, मोर देन वन ईयर हमें मिलेगा। तो इसलिए हम इसके लिए वर्ड यूज करते हैं डेफर्ड, क्योंकि डेफर्ड का बेसिकली मीनिंग क्या है, एक्सटेंड करना, एक्सटेंड करना या फिर पोस्टपोन करना। देखिए मैं आपको एक एग्जांपल दूंगी, उससे आप लोगों को और अच्छे से ये क्लियर होगा। यहाँ पे एग्जांपल क्या है, एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस, जो हम एडवर्टीजमेंट करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैंने एक प्रोडक्ट है लॉन्च किया, प्रोडक्ट लॉन्च किया, मार्केट के अंदर मेरा प्रोडक्ट आया तो अच्छा खूब चला। अब मैं चाहती हूँ कि भी जो मेरा प्रोडक्ट है ना वो ऑल ओवर इंडिया, पूरे इंडिया में उसकी पहचान हो, ठीक है, सब उसको जाने, तो उसके लिए अब मैं चाहती हूँ कि भाई मैं इसका प्रमोशन कराती हूँ अपने प्रोडक्ट का। तो प्रमोशन अब मैं किसी एक सेलिब्रिटी से कराऊंगी, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने सलमान खान से अपना जो प्रमोशन है वो कराया। अब जो सलमान खान से प्रमोशन कराने का मतलब क्या है, जो भी हम प्रमोशन करेंगे it means advertisement में उसकी कराऊंगी, तो भाई अब मैं एडवर्टीजमेंट कराऊंगी तो भाई सलमान खान ने कहा कि भाई मैं लूंगा आपसे पचास लाख रुपए, ठीक है, उस एडवर्टीजमेंट के फिफ्टी लाख, या फिर जो भी मैं मार्केटिंग अब करूंगी अपने प्रोडक्ट की और जो भी प्रमोशन करूंगी तो उसका जो खर्चा है ना वो कितना आया, फिफ्टी लाख आया। अब देखिए अब ये अपने आप में एक ज़्यादा अमाउंट है, तो अब मैंने अपने गुड्स के लिए बेसिकली जो प्रोडक्ट है, जिस प्रोडक्ट में मैं डील करती हूँ तो उसके लिए मैं प्रमोशन करा रही हूँ, उसी के लिए एडवर्टीजमेंट करा रही हूँ, तो एक तरह से मेरा क्या हुआ, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर हुआ। बट अभी जो मैं ये एडवर्टीजमेंट कराऊंगी तो इसका मतलब ये तो है नहीं कि भी एक साल के लिए मुझे बेनिफिट मिलेगा, इस एडवर्टीजमेंट एक लंबे टाइम तक जो एडवर्टीजमेंट है वो देखी जाएगी, तो एक लंबे टाइम तक मेरे को क्या मिलेगा, यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा। लंबे टाइम का मतलब क्या है, जैसे कि भी चार साल तक, पाँच साल तक, कितना भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल मैं मान के चलती हूँ कि जो मैंने एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस है, एडवर्टीजमेंट जो मेरा खर्चा आया है पचास लाख रुपए, ये इसका बेनिफिट है ना मुझे फाइव ईयर्स के लिए मिलेगा, ठीक है, फाइव ईयर्स के लिए मेरे को इसका बेनिफिट मिलेगा। तो अब देखिए अगर मैं जिस साल मेरे को जिस साल मैंने एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस किया है, अगर मैं साल का सारा खर्चा उसी साल अपने अकाउंट्स के अंदर दिखाऊंगी तो उस साल तो मेरा प्रॉफिट है भाई बिल्कुल बहुत कम होगा, या फिर क्या पता मैं लॉस में भी चली जाऊं। फॉर एग्जांपल जिस साल मैंने खर्चा किया, तो मैं आपको यहाँ ऊपर करके दिखा देती हूँ, ठीक है, एक मिनट रुकना ताकि आपको अच्छे से ये यहाँ पे ना बच्चों को काफ़ी डाउट रहता है, तो यहाँ तक अगर किसी ने नोट नहीं किया तो एक बार नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको अच्छे से समझाती हूँ इसका मतलब क्या है। अब मैंने पचास लाख रुपये है एडवर्टीजमेंट पे खर्चा कर दिया, ठीक है, और मुझे पता है इसका बेनिफिट है ना मुझे पाँच साल तक मिलेगा। इसका जो बेनिफिट है ये मेरे को one two three four five years तक मिलेगा, ठीक है। First year, second year, third year, fourth year और फिफ्थ ईयर तक मुझे क्या है इसका बेनिफिट मिलेगा। तो अब ये जो मैंने पचास लाख रुपए, अगर मैं इसको, अगर पचास लाख रुपए का जो मेरा ये खर्चा हुआ है टोटल फिफ्टी लाख रुपीज का, अगर मैं इसको मेरा जो पहला साल है अगर उसी साल में दिखाऊंगी तो मेरे को एकदम से बहुत ज्यादा उस साल में कहीं ना कहीं लॉस में आ जाऊंगी। फॉर एग्जाम्पल जो फर्स्ट ईयर है ना, मेरे को प्रॉफिट हुआ था फोर लाख का मेरे को प्रॉफिट हुआ, ठीक है, वो फोर लाख का प्रॉफिट कब हुआ, जब मैंने पचास लाख है जब पूरा एक्सपेंस मैंने नहीं दिखाया। अगर मैं पूरे पचास लाख उस साल में उसको एक्सपेंडिचर दिखा देती तो अब मेरा सीधा यहाँ पे लॉस आ जाएगा, लॉस आ जाएगा। तो भाई इस सब से बचने के लिए अब मैं क्या करूंगी, क्योंकि मुझे पता है ये खर्चा जो मैंने किया है इसका बेनिफिट मुझे पांच साल तक मिलेगा, तो भाई क्यों ना मैं इसको एक ही उसी एक फर्स्ट ईयर में राइट ऑफ करने की बजाय मैं इस खर्चे को पूरे पांच साल तक एक्सटेंड कर लूं, ठीक है, पांच साल तक मैं इसको क्या करूं, अब जो खर्चा उसको राइट ऑफ करूं। तो इसको हम क्या बोलते हैं, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो इसमें मैं क्या करूंगी भी हर साल, हर साल भी पहले साल पांच लाख रुपए मैं एज एक्सपेंडिचर दिखाऊंगी, अगले साल फिर मैं पांच लाख रुपए एक्सपेंडिचर दिखाऊंगी, अगले साल फिर पांच नहीं दस दस लाख रुपए हो जाएगा, ठीक है। पचास लाख हमारा पांच साल के लिए है ना, फिफ्टी लाख का जो मेरा खर्चा है वो पांच साल के लिए है, तो पांच से मैं डिवाइड करके हर साल दस लाख रुपए है वो मैं राइट ऑफ करती जाऊंगी। तो मैंने क्या किया यहाँ पे जो पचास लाख रुपए का जो खर्चा हुआ था इसको मैंने डेफर्ड कर दिया, इसको मैंने एक्सटेंड कर दिया, इसको मैंने पोस्टपोन कर दिया, अगले सालों तक मैं इसको राइट ऑफ करती रहूंगी। तो इसको हम बेसिकली बोलते हैं डेफर्ड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर, ठीक है, क्योंकि इसका बेनिफिट मुझे पांच साल तक मिलेगा, इसलिए मैं इसको राइट ऑफ भी फिर पांच साल तक करूंगी। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट है हमारा एक्सपेंस। एक्सपेंस का मतलब क्या है, एक्सपेंडिचर एक बड़ी टर्म में हमने यूज किया, एक्सपेंस क्या एक थोड़ी छोटी टर्म है, या फिर जो हमने रिवेन्यू एक्सपेंडिचर किया है ना, जो मैंने अभी आपको बताया था रिवेन्यू एक्सपेंडिचर, सेम ही आपका क्या एक्सपेंस है, जो हम रिवेन्यू एक्सपेंडिचर करते हैं वही हमारा क्या एक्सपेंस है। इसी तरह से रिवेन्यू को, जो रिवेन्यू रिसीट मैंने आप लोगों को बताई थी जो रिकरिंग नेचर की है, जो हमारा नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस करते हैं, जैसे सेल ऑफ गुड्स हमने की तो उससे हमें जो पैसा मिला उसको हम रिवेन्यू बोलते हैं, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो। अब नेक्स्ट हमारा प्रीपेड एक्सपेंसेस। प्रीपेड, प्री पहले ही हमने पे कर दिया है, तो प्रीपेड एक्सपेंसेस का मतलब क्या, अभी ऐसा एक्सपेंसेस जिसकी पेमेंट हमने पहले ही कर दिया, उसका जो बेनिफिट है ना वो मेरे को नहीं मिला है, बेनिफिट मुझे नेक्स्ट ईयर अगले साल उसका बेनिफिट मिलेगा, लेकिन मैंने उसकी पेमेंट है वो आज ही कर दी है। फॉर एग्जाम्पल जो एम्प्लॉयज है उसको सैलरी देनी थी, ठीक है, एम्प्लॉयज है जो उनको सैलरी देनी थी। अब देखिए हमारा जो अकाउंटिंग ईयर होता है वो फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक चलता है, ठीक है। जैसे अभी मैं मान के चलती हूँ फर्स्ट अप्रैल 2022 से, अ, थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 का मेरा अकाउंटिंग ईयर है। अब मैंने क्या किया, जो एम्प्लॉइज है ना उसको मैंने सैलरी दी, मैंने उसको अप्रैल मई जून 2025, 2024, 2024 का जो अप्रैल में जून है ना उसकी मैंने सैलरी उसको पहले ही दे दी। और यहाँ पे मैंने अपना अकाउंटिंग ईयर कौन सा लिया है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2024। थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 को मैं अपनी बैलेंस शीट है, अपने, अ, जो अकाउंट्स है वो प्रिपेयर करूंगी। तो और मैंने जो एम्प्लॉइज है उसको सैलरी अगले महीने की दे दी अप्रैल में जून। मैं मान के चलती हूँ कि भी अप्रैल में जून अभी तक आया नहीं और मैंने पहले ही उनको सैलरी दे दिया है, तो ये मेरा कौन सा एक्सपेंसेस है, प्रीपेड एक्सपेंसेस है कि भी मैंने बेनिफिट नहीं लिया है और उसके एक्सपेंसेस की पेमेंट कर दी है। तो ये मेरा बेसिकली किसके अंदर आएगा, ये करंट एसेट हमारा हो जाएगा, क्योंकि भी आगे जाके मेरे को इससे क्या मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा। इसी के साथ ही नेक्स्ट है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस का मतलब है कि भी आउटस्टैंडिंग खड़ा हुआ आपका एक्सपेंसेस, कैसे आपने बेनिफिट तो ले लिया है लेकिन आपने पेमेंट अभी तक नहीं की है, ठीक है। मैं एक घर में रहती हूँ और उसका जो घर में रहते हुए मेरे को यहाँ पे जैसे एक साल हो गया या मेरे को नौ महीने हो गया है, बट मैंने अभी तक, अभी तक जो पेमेंट है, जो रेंट है उसकी पेमेंट नहीं की है, जो रेंट है उसकी पेमेंट नहीं की है। देखिए मैंने बेनिफिट तो ले लिया है कि भाई मुझे इतना टाइम हो गया रहते हुए, बट अभी तक मैंने पेमेंट नौ महीने का मेरा बकाया है एक तरह से मैं ये कहूंगी, तो उसको हम क्या कहेंगे, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, जो बेनिफिट आपने ले लिया है लेकिन उसकी पेमेंट नहीं की। इसी तरह से, अ, एम्प्लॉयज की सैलरी के केस में भी हो सकता है कि अभी कौन सा मंथ चल रहा है, ये मई चल रहा है ना, तो मे भी ऐसा हो सकता है कि भी अप्रैल में जो अप्रैल की जो सैलरी है वो हमने नहीं दी एम्प्लॉइज को, ठीक है, और मई आ चुका है और अप्रैल की सैलरी नहीं दी और अप्रैल में काम हमने करा लिया और अब मई में भी काम करा रहे हैं, तो it means जो अप्रैल की सैलरी है वो हमारा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस होगा, क्योंकि उसकी पेमेंट तो हमें करनी है ना, आज नहीं करेंगे तो कल करेंगे, बट करनी हमें है, तो इसलिए वो हमारी क्या लाइबिलिटी है। तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हमारा क्या होगा, करंट लाइबिलिटी। हाँ भी कि हमारे ऊपर बोझ है, बर्डन है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भाई मुझे इस बंदे की पेमेंट है वो करनी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा, अ, नाइन्थ के बाद टेंथ टर्म हमारी प्रॉफिट या फिर इनकम। तो भाई प्रॉफिट हम किसको कहेंगे, जब हमारा रिवेन्यू, ठीक है, जब हमारा रिवेन्यू है वो अगर हमारा ज़्यादा हो जाएगा एक्सपेंस से तो वो हमारा प्रॉफिट या फिर इनकम कहलाएगा। रिवेन्यू का मतलब कैसे, जैसे कि भाई मैंने चार लाख का सामान खरीद के पाँच लाख में बेच दिया, तो भाई चार लाख का सामान खरीदा मीन्स मेरा, अ, चार लाख का मेरा एक्सपेंस हुआ, ठीक है, और पाँच लाख का मैंने उसको बेच दिया, तो एक लाख का मेरे को क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ या फिर मेरे को इनकम हुई, ठीक है। वहीं पे नेक्स्ट है टर्म है गेन। गेन हमारा यूज जो हम कब करेंगे, प्रॉफिट या इनकम है वो एक हमें रेगुलर बेस पे होती है, लेकिन गेन हम उसके लिए यूज करते हैं जो हमें एक रेगुलर बेस पे नहीं होगा, इरेगुलर एक्टिविटी से हमें वो है। इरेगुलर का मतलब कैसे है, जैसे कि हमारी लॉटरी लग गई तो उसको मैं क्या कहूंगी, गेन कहूंगी, नहीं कि प्रॉफिट, ठीक है। मैंने कोई फिक्स्ड एसेट है उसको सेल किया, उसको सेल करने से मेरे को प्रॉफिट हुआ तो किसके अंदर आएगा, गेन के अंदर आएगा। इसी के साथ ही लॉस है, तो भाई लॉस का मतलब क्या है, जब हमारे एक्सपेंस, हमारे एक्सपेंस ज्यादा है किससे, रिवेन्यू से, तो उसको हम क्या कहेंगे, लॉस कहेंगे। जब हमारे एक्सपेंस क्या है, रिवेन्यू से ज्यादा है, तो उसको हम क्या कहेंगे, लॉस, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैंने पचास रुपए का ये मार्कर खरीदा और तो ये मेरा एक्सपेंस कितना हुआ, पचास रुपए, और मैंने इसको जब बेचा तो ये चालीस रुपए में बिका, तो दस रुपए का मेरे को यहाँ पे क्या हुआ, लॉस हुआ। तो एक्सपेंस माइनस, तो फॉर्मूला यहाँ पे बना सकते हो आप, एक्सपेंस माइनस रिवेन्यू, तो मेरा क्या आएगा, लॉस आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट टर्म हमारी डिस्काउंट है। अब देखिए डिस्काउंट का डिस्काउंट वर्ड आप सभी ने सुना। डिस्काउंट दो तरह का होता है, ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट। तो ट्रेड डिस्काउंट की अगर मैं बात करती हूँ तो ट्रेड डिस्काउंट आपको मिलता है जब आप बल्क में परचेज करते हो, ठीक है, जब एक ज्यादा मात्रा में, ज्यादा क्वांटिटी में आप सामान खरीदते हो तो उसको हम बोलते हैं ट्रेड डिस्काउंट। और इसी के साथ ही कैश डिस्काउंट का मतलब क्या है कि भी जब आप जल्दी पेमेंट कर देते हो तो उस केस में आपको कैश डिस्काउंट मिलता है, ठीक है। कि भी जैसे आप, जैसे कई बार दुकानदार है उसके पास आप सामान लेने गए तो उसने कहा कि भाई ये जो सामान है ना दस हजार रुपये का है, हाँ, लेकिन अगर आज आप अभी तुरंत पेमेंट करोगे ना तो आपको नौ हजार रुपये का लग जाएगा ये। तो it means यहाँ पे उसने मेरे को क्या दे दिया, कैश डिस्काउंट दे दिया कि भी मैं अगर अभी कैश में पेमेंट करूंगा तो मुझे यहाँ पे एक हजार रुपये का डिस्काउंट मिलेगा। बट ट्रेड हमारा क्या है, ट्रेड जो हमारा मार्केट प्राइस होता है ना एमआरपी, उस पर मिलता है, और ट्रेड डिस्काउंट मोस्टली सभी को मिलेगा, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पे जो ट्रेड डिस्काउंट है इसकी जो रिकॉर्डिंग है वो हम नहीं करते, ट्रेड डिस्काउंट को हम रिकॉर्ड करके नहीं दिखाते बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर, बट जो कैश डिस्काउंट है इसको हम रिकॉर्ड करेंगे, ये बात आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है हमारा बैड डेट। बैड डेट्स का मतलब क्या है, हमने बात की थी डेटर्स की। डेटर्स हमारे कौन थे, देनदार, जिनको हमारा पैसा देना है, जिनसे, जिन्हें, जिन्होंने हमारे से उधार में पैसा खरीदा। हमारे से का क्या मतलब है, बिजनेस से, ठीक है। जब भी आप बात करोगे ना, हम लगा के, जैसे मैं बात करती हूँ तो आप उसको बिजनेस मान के हम बात करते हैं। तो अभी मैं बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रही हूँ कि भाई हमारे से सामान खरीदा मीन्स बिजनेस से सामान खरीदा है, तो वो मेरा क्या कहलाएगा, देनदार, ठीक है, डेटर कहलाएगा, उसको पैसा देना। तो बैड डेट का मतलब क्या है कि भाई हमारे कुछ डेटर ऐसे होते हैं जो हमारा पूरा पैसा नहीं देते, तो हम बोलते कि भाई ये तो हमारे बैड है, बुरे डेटर है, ये हमारे बुरे डेटर है, इन्होंने पैसा नहीं दिया, ये हमारा पैसा डूब गया एक तरह से, ठीक है। जैसे कि सम-, मैंने यहाँ पे हमसे सामान खरीदा था दस हजार रुपये का, तो दस में से हमारे दो हजार ऐसे डेटर थे जिन्होंने पेमेंट नहीं की, आठ हजार ने तो दे दी पेमेंट, आठ हजार ने तो हमारा पैसा दे दिया, मीन्स आठ हजार रुपये तो हमें मिल गए, बट दो हजार की हमें पेमेंट नहीं मिली, तो इसका मतलब क्या है, दो हजार हमारे क्या हो गए, बुरे डेटर, बैड डेट हम उसको कहेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा बैंक ओवरड्राफ्ट। बैंक ओवरड्राफ्ट का मतलब क्या है, कई बार बैंक आपको एक फैसिलिटी देता है। फैसिलिटी क्या कि भी आपका बैंक में जितना पैसा जमा ना उसे ज्यादा आप निकलवा सकते हो, तो वो जो ज्यादा आपने निकलवाया ना उसी को बैंक ओवरड्राफ्ट बोलते हैं। कैसे, फॉर एग्जाम्पल आपका जो बैंक है, फॉर एग्जाम्पल बैंक के अंदर आपके दस हजार रुपये जमा है, ठीक है, बैंक के अंदर दस हजार रुपये जमा है, बट बैंक ने आपको फैसिलिटी दी कि भैया आप पंद्रह हजार रुपये कमा निकाल सकते हो बैंक से। देखिए है ना एक अच्छी फैसिलिटी, आपने बैंक में दस जमा करा रखे हैं बट आप वहां से पंद्रह ले सकते हो, तो जो पांच हजार एक्स्ट्रा जो आपने निकाले हैं ये इसको हम क्या कहेंगे, बैंक ओवरड्राफ्ट, कि भाई बैंक ने आपको ये एक फैसिलिटी दी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है ग्रॉस प्रॉफिट। आप ये आगे सुनोगे ग्रॉस प्रॉफिट नेट प्रॉफिट क्या है। तो देखिए जब हम रिवेन्यू में से डायरेक्ट एक्सपेंसेस है उसको माइनस करते हैं तो उसको ग्रॉस प्रॉफिट बोलते हैं। जब डायरेक्ट एक्सपेंसेस, डायरेक्ट एक्सपेंसेस का मतलब क्या है, जैसे मैंने सिंपल सी बात सिंपल ले लेते हैं कि भी मैंने परचेज की, मैंने परचेज की यहाँ पे एक लाख रुपए की, ठीक है, वन लाख रुपए की परचेज की, फिर मैं सामान लेके आई तो उस सामान को लाने में मेरी लेबर लगी, डायरेक्ट लेबर जो उसको भी फैक्ट्री तक लेके आई दस हजार की, ठीक है, तो टोटल मेरा यहाँ पे खर्चा कितना आ गया, एक लाख दस हजार। और अब मैंने जो सेल की, जो मैंने सेल की तो सेल मैंने दो लाख में कर दी, तो यहाँ पे अब मेरा जो प्रॉफिट निकला दो लाख में से एक लाख दस हजार गया तो मेरा प्रॉफिट कितना आएगा, नब्बे हजार आएगा। कितना आएगा मेरा प्रॉफिट, नब्बे। तो ये मेरा कौन सा प्रॉफिट है, ग्रॉस प्रॉफिट। ग्रॉस प्रॉफिट मेरा कितना आया, नाइन्टी थाउजेंड। तो ग्रॉस प्रॉफिट क्या है, जब हम रिवेन्यू में से, रिवेन्यू मेरा कितना हुआ, जो सेल हुई वही मेरा रिवेन्यू है दो लाख, और उसमें से डायरेक्ट एक्सपेंसेस मैंने माइनस किया, परचेज प्लस जैसे डायरेक्ट जो लेबर को हमने दिया, ठीक है, तो इसको हम कहेंगे ग्रॉस प्रॉफिट। लेकिन वहीं पे नेट प्रॉफिट का मतलब क्या है, जब हम रिवेन्यू में से टोटल एक्सपेंसेस है उसको माइनस करेंगे। अब देखिए ये तो हमने डायरेक्टली मोटा मोटी बता दिया कि भाई हाँ मैंने इतने का सामान खरीदा था और इतने में बेच दिया, लेकिन अब मैं सामान खरीद के लेके आया हूँ, ठीक है भाई लेबर का भी हमने यहाँ पे पैसा जोड़ लिया जो कि बिल्कुल डायरेक्ट उस प्रोडक्ट से रिलेटेड था, बट आगे हमने वो सामान रखा है, एम्प्लॉयज भी होंगे, ठीक है, कुछ ना कुछ एम्प्लॉयज होंगे जो काम करते होंगे, उनको भी हमें सैलरी देनी होगी, जिस बिल्डिंग में हमने सामान रखा है उसमें इलेक्ट्रिसिटी बिल भी आएगा, उसकी भी पेमेंट करनी होगी। तो इस तरह से और सारे के सारे एक्सपेंसेस है, जब हम उनको सबको माइनस करते हैं, या मैं कहूँ जो टोटल एक्सपेंसेस है ना भी बिल्कुल सब कुछ टोटल निकाल के जो हम निकालते हैं ना उसको हम कहें भी हाँ नेट प्रॉफिट तो हमें इतना हुआ, मे भी हो सकता है ग्रॉस प्रॉफिट हमारा नब्बे था और आगे हमने और फर्दर एक्सपेंसेस किए, <clears throat> ठीक है, तो और ऊपर जैसे मैंने आपको बताया रेंट हमें देना पड़ा, एम्प्लॉइज को सैलरी देनी पड़ी, इलेक्ट्रिसिटी बिल की पेमेंट करनी पड़ी और कुछ छोटा मोटा खर्चा हमने किया, तो वो छोटा मोटा खर्चा हमारा ये सब मिला के तीस हजार का हुआ। तो भाई एक्चुअल में जो नेट प्रॉफिट है वो मेरे को अब कितना हुआ, साठ हजार का। तो ये होता आपका नेट प्रॉफिट। तो ये थी भैया आपकी अकाउंट्स के अंदर टर्म्स, ठीक है, ये थी। और इसी के साथ ही ना एक छोटी सी टर्म्स और है, उसको भी मैं आप अभी बता देती हूँ, ठीक है, मेरे को एकदम से याद आ गई, मैंने यहाँ पे नहीं लिखा। वो क्या है, फिक्टिशियस एसेट। तो इसको ध्यान से देखना, फिक्टिशियस एसेट क्या है।
तो आपने सुना भी होगा फिक्टिशियस एसेट के बारे में। ये हमारी कौन सी एसेट है? इसको हम इमेजिनरी एसेट बोलते हैं, काल्पनिक। इसको हम क्या बोलते हैं? ये एक इमेजिनरी या फिर हम इसको क्या बोलते हैं? काल्पनिक, ठीक है। क्योंकि ये एक ऐसी एसेट है भाई, ना तो ये टेंजिबल है ना इंटेंजिबल है, ना तो आप इसको देख सकते हो ना इसको छू सकते हो, ठीक है। ये एक आपकी काल्पनिक है। बेसिकली ये हमारे क्या होते हैं? लॉस होते हैं, जो फर्म को लॉस है ना वो होते हैं, और इसको फिर हमें मोर देन वन ईयर हम इनको क्या करते हैं? राइट ऑफ करते हैं, तो उसको हम फिक्टिशियस एसेट बोलते हैं। ये आपको अच्छे से कैसे समझ में आएगा? जो मैंने अभी आपको डेफर्ड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर का एग्जाम्पल दिया था ना, अभी जो मैंने यहाँ पे बताया था कि भी जो डेफर्ड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर है उसका जो खर्चा है दस दस लाख रुपए हम हर साल राइट ऑफ कर रहे थे, हर साल हम दस लाख रुपए राइट ऑफ कर रहे थे पांच साल तक। तो जो पहले साल हमने राइट ऑफ कर दिया, उसके बाद अब ये जो चालीस, यहाँ पे पचास लाख का खर्चा था ना, अभी मैंने आपको बताया था जो एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस था वो पचास लाख हमारा हुआ था, पांच साल के लिए हमें बेनिफिट मिलेगा, तो इसलिए हर साल हम दस दस लाख है उसको राइट ऑफ करते रहेंगे, ठीक है। तो पहले साल में जब मैंने राइट ऑफ किया तो उसके बाद बाकी के जो चार साल है अभी भी आए नहीं, इन फ्यूचर आएंगे, तो इन चार साल का जो अब मेरा ये यहाँ पे जो एक्सपेंस है ये कितना है मेरा चालीस लाख। अब इन चालीस लाख एक तरह से क्या हमारे लिए खर्चा ये लॉस ही है, नुकसान ही, अभी हम इसको धीरे धीरे कवर करें। तो अब ये जो फोर्टी लाख है ना, इसी को हम क्या बोलते हैं? फिक्टिशियस एसेट। तो बेसिकली ये हमारे क्या है? लॉसेज है, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आया। तो ये था भाई आपका बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स, मैंने सभी टर्म्स आपको करा दिए और आपका चैप्टर है यहीं पे कंप्लीट हुआ। कोई टर्म्स बचे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, पूछ लेना। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आई आज का लेक्चर। तो इसको एक बार आपके पास जो भी बुक है, ठीक है, जो भी बुक आपके स्कूल में लगी हुई है तो उसकी रीडिंग लेना और समझने की कोशिश करना। और इसी के साथ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best, thank you.